Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो जो आज का हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने टेबल व्यू को इम्प्लीमेंट करना है, मगर इसमें हमने एक नया कंसेप्ट सीखना है कि कैसे हमने Card Effect जो है वो क्रिएट करना है टेबल व्यू के सेल्स के अंदर। और इसमें हम जो शेडो सेटिंग्स है वो यूज़ करेंगे, Shadow Offset यूज़ करेंगे और देखेंगे कितने सिंपल और इजी वे के साथ इस तरीके की जो एप्लीकेशंस हैं वो अपनी हम iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं सिमुलेटर के अंदर मेरे पास एक वॉलपेपर के रिलेटेड जो एप्लीकेशन का डिज़ाइन है यहाँ पे मैंने तैयार किया हुआ है। आप देख सकते हैं मैंने डिफरेंट डिफरेंट वॉलपेपर्स को आ, टेबल व्यू के अंदर सेल्स की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवाया हुआ है और हर एक वॉलपेपर के कॉर्नर्स पे आप देख सकते हैं शेडो इफेक्ट, इसको एज ए Card Effect मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और काफ़ी अच्छे से जो कंटेंट है वो आप देख पा रहे हैं, एक थ्री डी लुक में यहाँ पे निकल के आ रहा है। तो यही है हमारी आज की एप्लीकेशन। तो चलिए, आपको पता ही है प्रैक्टिकली एप्लीकेशन को इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स ज़रूर बताता हूँ ताकि आप इन टर्म्स को गूगल पे सर्च करके इनके बारे में और भी नॉलेज जो है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास है iOS के अंदर एक बिल्ट इन क्लास है जिसका नेम है UITableView, जिसको डिज़ाइन किया गया है ताकि आप डेटा को डिस्प्ले करवा पाएँ as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं आप लिस्ट को स्क्रॉल कर सकते हैं टेबल व्यू के अंदर, और टेबल व्यू को एक कंट्रोलर मैनेज करता है जिसको हम टेबल व्यू कंट्रोलर कहते हैं। और कह सकते हैं कि जो UITableView controller class है वो बेसिकली UITableView की सुपर क्लास है। और ये UITableView controller class है वो आगे UI view controller की एक सब क्लास है जिसको इम्प्लीमेंट किया गया है ताकि आप टेबल व्यू के रिलेटेड जो लॉजिक्स हैं उनको हैंडल कर पाएँ। और इन केस आप कोई कस्टमाइज टेबल व्यू या फिर एक एडिशनल फीचर्स ऐड करना चाहते हैं टेबल व्यू के सेल्स के अंदर, तो आप एक टेबल व्यू सेल की जो कस्टम क्लास है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो इस एग्जांपल में हमने एक टेबल व्यू सेल के रिलेटेड जो कस्टम क्लास है वो भी आपको क्रिएट करनी बताएंगे और कैसे उसको यूज़ करना है वो भी आपको इसी video के अंदर हम आपको बताएंगे। तो चलिए थ्योरी के रिलेटेड तो, तो थी ये कुछ इम्पॉर्टेंट बातें। अब हम प्रैक्टिकली देखेंगे इस एग्जाम्पल को हमने कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब हम Xcode के अंदर एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे बिल्कुल स्टार्टिंग से, और ये सिंगल व्यू ऐप होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब हमने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप यहाँ पे देना चाहते हैं एप्लीकेशन के रिलेटेड वो आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ नेम कुछ इस तरीके से। तो चलिए बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है और जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे स्विफ्ट, और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे एक फ़ोल्डर क्रिएट कर दीजिए, ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। और इसको मैंने क्रिएट कर दिया है, आप देख सकते हैं। और इस प्रोजेक्ट को मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है और आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट मेरा जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्डर सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का वर्जन है मेरे पास वो है 5, और अगर बात करें Xcode की तो वो है 10.2.1। अगर आपके पास इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ इजीली डेवलप कर पाएंगे। और मेरे पास जो लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं भी भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली मेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी जिसका जो रिस्पॉन्स है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। तो अगर मैं आपको यहाँ पे एप्लीकेशन दिखाऊं तो आप देख पाएंगे, यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ मैं आपको कि मैंने डिफरेंट डिफरेंट जो वॉलपेपर्स हैं उनकी इमेजेस को यहाँ पे यूज़ किया है। तो इन इमेजेस को आपको इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो आपने इस असेस्ट फोल्डर के अंदर ऐप आइकॉन के नीचे यहाँ पे जो इमेजेस हैं उनको इंपोर्ट करना है। तो इमेजेस जो हैं वो आप किसी भी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखी हुई हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से इमेजेस जेपीजी फॉर्मेट के अंदर हैं।
और इन सारी इमेजेस को आपने माउस की हेल्प के साथ इस तरीके से सेलेक्ट करना है और इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप करना है यहाँ पे। और अब आप देख सकते हैं इमेजेस जो हैं मेरी प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट हो चुकी हैं। अब मैं मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलता हूँ और यहाँ पे अपना जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो रेडी करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ। इस व्यू कंट्रोलर को सिलेक्ट करूँगा, नेवी एडिटर में जाके एम्बेड इन और यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा नेविगेशन कंट्रोलर। तो इससे काफ़ी अच्छी एक टाइटल बार जो है वो हमारे पास निकल के आएगी। तो मैं यहाँ पे टाइटल बार जो है वो ऐड कर देता हूँ एज ए नेविगेशन आइटम। आप देख सकते हैं नेविगेशन कंट्रोलर मेरा डिफ़ॉल्ट व्यू कंट्रोलर के साथ अटैच हो चुका है। इसको मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा या फिर आप नेविगेशन कंट्रोलर को यहाँ पे, नेविगेशन आइटम को यहाँ पे डॉक्यूमेंट आउटलाइन विंडो के अंदर सेलेक्ट कर सकते हैं। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद टाइटल आप यहाँ पे लिख सकते हैं नेचर वॉलपेपर। चलिए इस तरीके से। अब मैंने इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे सर्च करना है टेबल व्यू और इस टेबल व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमने इस टेबल व्यू को हम चाहते हैं कि ये मोबाइल की जो स्क्रीन है उसका पूरा एरिया कवर अप कर पाए। हमें इस टेबल व्यू के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो ऐड करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ कंस्ट्रेंट्स चारों साइड पे ज़ीरो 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 और अप्लाई कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। अब आपने जो प्रोटोटाइप सेल है इसको वन करना है। साइज़ इंस्पेक्टर के बाद जाने के बाद यहाँ पे जो रो की हाइट है वो देनी है 350। जो हमारी यहाँ पे सेल है उसकी जो रो की हाइट है, आ, सेल की जो हाइट है वो हो चुकी है 350। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू सर्च करना है यूआई व्यू और इस यूआई व्यू को यहाँ पे ऐड करेंगे इस सेल के अंदर। अब इसके ऊपर भी हमने कंस्ट्रेंट्स अप्लाई करने हैं, तो चलिए यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैं इसकी जो विड्थ एंड हाइट है वही प्रोवाइड करूँगा। आप चाहें तो कंस्ट्रेंट अभी रहने दें, पहले इसकी विड्थ एंड हाइट यहाँ पे सेट कर लें। 364 विड्थ और हाइट मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा 318। चलिए इसको मैं अब थोड़ा सा सेंटर में लेके आता हूँ इस सेल के। अब हमने इसका कलर थोड़ा सा जो है वो चेंज कर देना है ताकि बैकग्राउंड हमें इस तरीके से जो व्यू हमने यूज़ किया है वो उसको हम देख पाएँ। अब हमने इसके ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई करने हैं। यहाँ पे मैं ऐड करूँगा कंस्ट्रेंट्स।
और इस तरीके से हाइट इसकी अप्लाई कर दिया है मैंने। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे एक इमेज व्यू को सर्च करना है और इस इमेज व्यू को इस सेल के व्यू के अंदर जो है आपने ड्रॉप करना है और इसकी भी जो विड्थ एंड हाइट है वो सेट कर लेते हैं, वो बिल्कुल इक्वल रखेंगे आ, हमारे व्यू के अकॉर्डिंगली। चलिए इसको मैं बिल्कुल अलाइन कर देता हूँ अपने यूआई व्यू के साथ। कोई भी एक इमेज यहाँ पे सेट करके देख लेते हैं। Content mode property scale to fill कर देते हैं और इसके ऊपर भी जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई कर देते हैं। चलिए कंस्ट्रेंट्स मैंने अप्लाई कर दिए हैं। अब मैं वापस अपना जो व्यू है इसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट कर देता हूँ ताकि जब हम इसके ऊपर जो शेडो की सेटिंग्स हैं वो अप्लाई करें तो हमारे पास एक कार्ड इफ़ेक्ट का जो लुक है वो नज़र आए। अब हमने यहाँ पे ऐड करनी है टेबल व्यू सेल की एक कस्टम क्लास, तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ new file, Cocoa Touch class होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। सुपर क्लास हम यहाँ पे यूज़ करेंगे UITableView cell class और ऊपर जो क्लास का नेम है वो हम यूज़ करेंगे माई टेबल व्यू सेल। चलिए इस तरीके से अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसे क्रिएट करना है प्रोजेक्ट के अंदर। तो आप देख सकते हैं कस्टम क्लास भी मेरी जो है वो यहाँ पे बन चुकी है। अब हमने इसको अपना जो टेबल व्यू का सेल है उसके साथ अटैच करना है, तो उसके लिए मैं मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में जाऊँगा, अपना यहाँ पे जो टेबल व्यू सेल की क्लास है इसको सिलेक्ट करूँगा। आइडेंटिटी इंस्पेक्टर में जाने के बाद यहाँ पे मैं लिखूँगा my table view cell. Automatically जो Xcode है पूरे का पूरा नेम जो है वो यहाँ पे फेच कर लेगा। आपने एंटर प्रेस करना है। जो कनेक्टिविटी है वो हमारी हो चुकी है। अब हमने जो व्यू है, टेबल व्यू है और जो इमेज व्यू है, इनके जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट करने हैं। तो आईबी आउटलेट्स क्रिएट करने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसी की हेल्प लूँगा। तो आपने देखिए मेरे माउस का कर्सर यहाँ पे क्लिक करना है। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप इसको क्लियरली देख पाएँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर क्लास। इसके अंदर हम इस टेबल व्यू का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करेंगे। टेबल व्यू को सिलेक्ट करके कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई टेबल व्यू और इसे कनेक्ट कर देते हैं। चलिए अब हमने ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू यहाँ पे जो क्लास ओपन करनी है वो है my table view cell class और इसके अंदर हम व्यू का यहाँ पे व्यू का आईबी आउटलेट क्रिएट करेंगे।
चलिए यहाँ पे लिखेंगे माई कार्ड व्यू, कनेक्ट करते हैं और अब हमने इमेज को सिलेक्ट करना है। कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज व्यू और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, मेरे जो आई बी आउटलेट्स हैं वो बन चुके हैं। अब मैं फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में चलता हूँ, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं और एक बार सभी फाइल्स को यहाँ पे सेव कर लेते हैं ताकि कोडिंग करते वक्त जो हमने कॉन्फ़िगरेशन की है वो रिफ्लेक्ट कर पाए यहाँ पे कोडिंग के अंदर। तो फ्रेंड्स, अब हमने कोडिंग करनी है इस प्रोजेक्ट की। कोडिंग काफ़ी इजी और सिंपल है। सबसे पहले हमें जो टेबल व्यू है उसके लिए एक डेटा सोर्स जो है वो तैयार करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे डेटा सोर्स के लिए एक एरे क्रिएट करनी है, तो मैं यहाँ पे एरे क्रिएट कर देता हूँ। एक लेट नेचर इमेजेस नाम की एरे होगी। किस टाइप की होगी? यूआई इमेज टाइप की होगी। अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे यूआई इमेज का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे नेम्ड पैरामीटर की हेल्प के साथ, और इसको नेम जो पास करेंगे वो करेंगे पहली इमेज का नेम जो कि हमारे पास है वन, और इसी तरीके से बढ़ते जाएंगे और वन बाय वन हर एक इमेज को जो है as a UI image view object जो है, यूआई इमेज का ऑब्जेक्ट जो है वो एज ए यहाँ पे क्रिएट करेंगे। चलिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ सेकंड। इसी वे के साथ आपने सभी जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्रिएट करने हैं। एक्सक्लेमेशन आपने यहाँ पे ऐड करना है क्योंकि इसको हमने एज ए फोर्सली यहीं पे अनरैप कर देना है। और अब हमने वन बाय वन सभी इमेजेस के लिए जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्रिएट करने हैं। मैंने थोड़ी सी कोडिंग पहले से कर रखी है ताकि टाइम थोड़ा सा यहाँ पे हमारा सेव हो पाए। मैं उस कोडिंग को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। बिल्कुल सेम कोडिंग है जो अभी मैंने की यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे मैं कमांड वी के थ्रू कोडिंग जो है वो पेस्ट कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने वन से लेके टेन तक जो इमेजेस के रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्रिएट किए हैं और उन्हें ऐड कर दिया है इस नेचर इमेजेस वाली एरे के अंदर। अब हम जो फर्दर कोडिंग करेंगे वो करेंगे अपने टेबल व्यू को इम्प्लीमेंट करने के लिए। उनके जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको डिफाइन करेंगे, उनके रिलेटेड जो कंपलसरी फंक्शंस हैं उनको हम कोड करेंगे। तो अब आपने जो कोडिंग है और भी ध्यान से जो है वो देखनी है।
तो चलिए फ्रेंड्स, प्रोटोकॉल को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले लास्ट में चलते हैं। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप व्यू कंट्रोलर क्लास में हैं और इस क्लास के बिल्कुल एग्जिट पे आपने जो है, आ, प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे एक्सटेंशन के थ्रू ऐड करूँगा कोड। और अब हमने दो प्रोटोकॉल्स यहाँ पे यूज़ करने हैं, UITableView delegate and UITableView data source. तो चलिए, आपको पता ही है जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए आपको उनके जो स्टब्स हैं या कह सकते हो जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो ऐड करने पड़ते हैं। तो मैं जैसे ही यहाँ पे फिक्स पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं जो स्टब्स हैं वो ऐड हो चुके हैं और या कह सकते हो कि जो कंपलसरी मेथड्स हैं उनका जो स्केलेटन है फंक्शंस का वो यहाँ पे बन चुका है। तो दो फंक्शंस यहाँ पे डिस्प्ले हुए हैं। इनके अलावा अगर प्रोटोकॉल के रिलेटेड और भी कोई इम्पॉर्टेंट, अ, फंक्शन आप कोड करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं, मगर इन दो प्रोटोकॉल्स के रिलेटेड इन दो कंपलसरी मेथड्स को कोड करना सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहला फंक्शन है टेबल व्यू का, आप देख सकते हैं यहाँ पे, जिसमें पैरामीटर है number of rows in section. इसका मीनिंग है कि एक टेबल के अंदर कितने नंबर ऑफ सेल्स जो हैं वो होने चाहिए, तो वो डिपेंड करेंगे इस नेचर इमेजेस वाली एरे के ऊपर। तो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा return nature images dot count कि जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स इस एरे के अंदर हैं उतने नंबर ऑफ सेल्स जो हैं वो टेबल व्यू के अंदर होने चाहिए। अब हमारा पहला फंक्शन जो है वो कोड हो चुका है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके यहाँ पे जो कोडिंग है इसकी नोट डाउन कर सकते हैं। अब सेकंड फंक्शन जो है टेबल व्यू का, उसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं सेल फॉर रो एट। तो इस फंक्शन के अंदर ऐसा कोड लिखना है ताकि आप बता पाएँ एप्लीकेशन के अंदर कि किस तरीके से हर एक सेल में डेटा को डिस्प्ले करवाना है। तो उसके लिए यहाँ पे अब हम कोड लिखेंगे let cell equal to my table view dot D Q reusable cell और आइडेंटिफायर का नेम लिखेंगे सेल, फॉर में लिखेंगे इंडेक्स पाथ और इसको टाइप कास्ट करेंगे my table view cell class के थ्रू, और लास्ट में हमने सेल को करना है यहाँ पे रिटर्न। तो अब आप कहेंगे आइडेंटिफायर यहाँ पे सेल कहाँ से आया, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर से मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं।
और जहाँ पे आपने टेबल व्यू का सेल डिफाइन किया था यहाँ पे आप देख सकते हैं, सेल को सिलेक्ट करता हूँ मैं, माई टेबल व्यू सेल, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं, एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर चलते हैं और यहाँ पे अभी तक हमने आइडेंटिफायर का नेम नहीं प्रोवाइड किया, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेल। तो जो नेम आपने यहाँ पे इस सेल के लिए लिखा होगा आइडेंटिफायर का नेम, वही नेम अब हमें यहाँ पे कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिखा था सेल, फिर से आप देखिए सेल को सिलेक्ट कीजिए, आइडेंटिफायर का नेम लिखा है सेल और सेम वही नेम हमने यहाँ पे लिखा है सेल। तो चलिए यहाँ पे अब देख लेते हैं मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर ही क्या हमने यहाँ पे टेबल व्यू का जो डेटा सोर्स एंड डेलीगेट दोनों ही सेट किए हैं। तो यहाँ पे आपने आउटलाइन, डॉक्यूमेंट आउटलाइन विंडो के अंदर कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे से इस तरीके से ड्रॉप करना है और यहाँ से आपने सेलेक्ट करना है डेटा सोर्स और फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे सिलेक्ट करना है डेलीगेट। तो आप देख सकते हैं डेटा सोर्स एंड डेलीगेट भी हमने यहाँ पे आ, सेट कर दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं कोडिंग की तरफ। तो अब हमने लिखना है सेल डॉट, उसकी जो माई इमेज व्यू है उसको सेट करेंगे, उसकी इमेज को सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, नेचर इमेजेस वाली एरे में से आएगा, इंडेक्स पाथ डॉट रो। चलिए अब हमने जो सेटिंग्स करनी है वो Card Effect को इम्प्लीमेंट करने के लिए करनी है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कार्ड व्यू शेडो सेटिंग्स, इसको कमेंट लाइन कर देते हैं। अब पहली जो कोडिंग वाली लाइन है वो है माई कार्ड व्यू का जो लेयर है उसको हम यूज़ करेंगे, उसका शेडो कलर जो है वो प्रोवाइड करेंगे। तो शेडो कलर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे यू आई कलर डॉट ग्रे। चलिए आप कलर कोई भी ले सकते हैं Card Effect की शेडो के लिए। अब हमने cell dot my card view dot layer dot shadow offset को यूज़ करना है और अब हमने यहाँ पे विड्थ एंड हाइट प्रोवाइड करनी है सीजी साइज के थ्रू। विड्थ मैं दे देता हूँ टेन पॉइंट ज़ीरो, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा। विड्थ भी मैं हाइट भी मैं जो है वो टेन पॉइंट ज़ीरो यहाँ पे कर देता हूँ। अब मैं शेडो ऑपेसिटी यहाँ पे यूज़ करूँगा, शेडो ऑपेसिटी इसको मैं कर देता हूँ वन पॉइंट ज़ीरो। अब हमने मास्क टू बाउंड प्रॉपर्टी को ट्रू कर फॉल्स करना है यहाँ पे, my card view dot layer mask to bound, इसको मैं कर देता हूँ फॉल्स। अब हमने उसका कॉर्नर रेडियस, ताकि शेडो के जो कॉर्नर्स हैं वो थोड़े से राउंड हो पाए यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं कार्ड व्यू को ही लेयर के थ्रू उसकी जो कॉर्नर रेडियस प्रॉपर्टी है उसको मैं कर देता हूँ ट्वेंटी, टू पॉइंट ज़ीरो कर देता हूँ अभी के लिए। चलिए तो फ्रेंड्स, जो कोडिंग मेरी है वो यहाँ पे हो चुकी है सेकंड फंक्शन की भी। आप चाहे तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम हमारा कोड जो है वो बिल्कुल रेडी है। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस हमने रेडी कर दिया है। इसको मैं एक बार सेव करता हूँ और अब इसे मैं बिल्ड एंड रन करता हूँ और देखते हैं किस तरीके से हमारी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे निकल के आती है, सिमुलेटर में किस तरीके से वर्क करती है। तो मैंने एप्लीकेशन का बिल्ड जो है वो यहाँ पे रन कर दिया है, उसका बिल्ड सक्सेसफुली यहाँ पे बन चुका है। सिमुलेटर में आप देख सकते हैं मेरी एप्लीकेशन रन हो चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा जो इफ़ेक्ट है शेडो का वो यहाँ पे आया है। एक तरीके का जो थ्री डी कार्ड की तरह जो वॉलपेपर है उनकी इमेजेस जो है वो यहाँ पे नज़र आ रही हैं। तो चलिए अब मैं शेडो थोड़ी सी यहाँ पे उसकी विड्थ एंड हाइट थोड़ी सी कम कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा और अंदाज़ा हो पाए। इसको मैं कर देता हूँ थ्री और हाइट को भी मैं कर देता हूँ यहाँ पे थ्री। चलिए फिर से रन करते हैं। अब जो कार्ड का जो शेडो का इफेक्ट होगा वो थोड़ा सा कम होगा पहले से। तो आप कॉर्नर्स पे देख सकते हैं यहाँ पे शेडो की जो विड्थ एंड हाइट है वो यहाँ पे कम हो चुकी है। तो इस तरीके से आप हाइट एंड विड्थ के थ्रू जो Shadow Offset सेटिंग है वो कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें आपने सीखा किस तरीके से हमने टेबल व्यू के अंदर सेल्स के ऊपर जो कार्ड इफेक्ट है वो इम्प्लीमेंट करना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो इसी तरीके से चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।